खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन। नमस्कार, स्वागत है आपका India Time 24 News में। मैं आपके साथ साक्षी सिंह। एक्ट्रेस सारा अली खान पिछले दिनों कार्तिक आर्यन के साथ रिलेशन को लेकर सुर्खियों में बनी हुई थी। वहीं उनके शरारतें और लुक्स भी लाइमलाइट में होने की एक और वजह है। और एक बार फिर सारा अपनी मां अमृता के साथ एक वीडियो के कारण चर्चा में आ गई हैं। अमृता और सारा का ये वीडियो भी सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। दरअसल सारा ने अपनी मां के साथ डोसा खाने का एक वीडियो अपने इंस्टाग्राम पर शेयर किया है। इस वीडियो में सारा की मां अमृता अपना मुंह छिपाए हंसती हुई नजर आ रही हैं। वीडियो में टेबल पर एक लार्ज साइज का डोसा रखा नजर आ रहा है।
Hi, Mom. We're live on Instagram. Uh, how? Why are you eating like this today? What's gone wrong? Okay, then.
आपको बता दें कि उनके वीडियो फैंस खूब पसंद कर रहे हैं। सारा ने इस वीडियो को शेयर करते हुए फनी शायरी भी लिखी है कि जब मैं और माँ खाने को बाहर जाते हैं, हम डाइट के बारे में नहीं सोचते, बस चीट करते हैं। इस तरह खाना कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम नहीं है। यहाँ तक कि फूड कंपटीटर्स को भी चुप होकर हमें सीट दे देनी चाहिए। आपको बता दें कि सारा अली खान ने फिल्म केदारनाथ से बॉलीवुड में डेब्यू किया था। अपनी पहले ही फिल्म से दर्शकों के दिलों में जगह बनाने के बाद उन्होंने ranveer singh के साथ सिम्बा में काम किया। अब उनकी अपकमिंग फिल्मों में लव आजकल का सीक्वल और कुली नंबर वन है। लव आजकल के सीक्वल में सारा कार्तिक आर्यन के साथ दिखेंगी, तो वहीं दूसरी तरफ कुली नंबर वन में वो वरुण धवन के साथ नजर आने वाली हैं। ranveer singh और anushka sharma यूं तो अच्छे दोस्त हैं, लेकिन दोनों ही एक दूसरे की टांग खींचने का कोई भी मौका नहीं छोड़ते हैं। और हाल ही में Elle Beauty अवार्ड शो में अनुष्का और रणवीर ऐसे ही मस्ती के मूड में नजर आए, जिसका एक वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो गया। दरअसल शो के दौरान स्टेज पर खड़े ranveer singh कामयाबी पर अपने विचार रख रहे थे। इस बीच रणवीर थोड़ी देर को ये भूल गए कि वो अवार्ड शो में होस्ट नहीं है। उन्होंने माइक थामा और बोले, हर इंसान कामयाबी को अलग-अलग तरह से डिफाइन करता है। आइए जानते हैं टैलेंटेड anushka sharma का इस पर क्या कहना है। ranveer singh जैसे ही सवाल का जवाब पाने के लिए अनुष्का के पास पहुंचे तो अनुष्का ने रणवीर को जवाब देते हुए कहा कि रणवीर तुम होस्ट नहीं हो। अनुष्का की बात सुनते ही रणवीर को अंदाजा होता है और वो अनुष्का से माफी मांगते हुए वापस पीछे हट जाते हैं।
Success means different things to different people. Um, I don't know, let's ask the very beautiful and talented Anushka Sharma. Anushka, what does success mean to you?
Ranveer, you're not a host.
Oh, sorry. <laughs> Oh, I'm so sorry.
I'm like, I could just sit there, you can take over.
Oh,
वैसे Elle Beauty अवार्ड शो में इंडस्ट्री के बड़े-बड़े सितारे पहुंचे थे। सभी के लुक और स्टाइल देखने लायक थे। शो में अनुष्का सफेद रंग की ड्रेस में नजर आई, तो वहीं अपनी ड्रेसिंग स्टाइल के लिए famous ranveer singh black pant के साथ फंकी शर्ट और हैट पहने दिखे। इसके साथ ही उन्होंने कैट आई ग्लासेस कैरी किया था। वर्क फ्रंट पर बात करें तो ranveer singh की अपकमिंग मूवी तिरासी काफी चर्चा में है। उन्नीस सौ तिरासी के क्रिकेट वर्ल्ड कप पर आधारित इस फिल्म में रणवीर ने कपिल देव की भूमिका निभाई है।
बॉलीवुड एक्टर अक्षय कुमार की नई फिल्म housefull 4 जल्द ही सिनेमाघरों में रिलीज होने के लिए तैयार है। फिल्म में अक्षय कुमार के अलावा बॉबी देओल, रितेश देशमुख, कृति सेनन, कृति खरबंदा और पूजा हेगड़े नजर आएंगे। हर बार की तरह इस पार्ट में भी chunky pandey फिल्म का अहम हिस्सा है। उन्होंने इसके पहले पार्ट हाउसफुल में आखिरी पास्ता का रोल प्ले किया था, जो काफी फेमस हुआ था। तब से वो लगातार इस फ्रेंचाइजी से जुड़े हुए हैं। वैसे शायद ही कोई जानता होगा कि chunky pandey साजिद की हर एक फिल्म में क्यों नजर आते हैं। chunky pandey sajid khan के साथ हाउसफुल, हाउसफुल 2 और हमशक्ल्स जैसी फिल्मों में काम कर चुके हैं। उनके हर फिल्म में चंकी अहम किरदार में होते हैं। रिपोर्ट्स की माने तो चंकी की पत्नी भावना पांडे साजिद को राखी बांधती हैं। एक बार राखी के दौरान भावना ने साजिद से अपनी हर फिल्म में चंकी को रोल देने की मांग की थी और sajid khan ने भी इसके लिए अपनी हामी भर दी थी। तब से लेकर आज तक चंकी साजिद की हर फिल्म में नजर आ ही जाते हैं। अगर sajid khan को फिल्म housefull 4 से बाहर नहीं निकाला जाता तो एक बार फिर चंकी और साजिद साथ काम करते नजर आते। हालांकि साजिद के इस फिल्म से अलग होने के बाद फरहान सामजी ने डायरेक्शन की कमान संभाली है। वैसे आपको बता दें कि फिल्म में इस बार पुनर्जन्म और कॉमेडी का तड़का देखने को मिलेगा। इस फिल्म को बड़े लेवल पर तैयार किया गया है। अब देखना ये होगा कि 25 अक्टूबर को ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर क्या कमाल दिखा पाती है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बाकी की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए India Time 24 News. खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।